चलिए, पार्ट टू भाग दो वीडियो में आपका स्वागत है, आप देख रहे हैं चैनल, यह तो आप एक लोग के लिए वीडियो है, तो which of the following is not last वीडियो में हमने 10-15 सवाल देख लिये थे, 15 सवाल approximately वहाँ पे, जो आप वहाँ पे proper revision से और direct वीडियो से आप उसको solve कर स देखे, अब आगे देखिए, 17 प्रशन आपके लिए कुछ उसी प्रकार से, which of the following is not a risk factor for hypertension, obesity, atherosclerosis, multiple sclerosis, exposure to stress, यहाँ पे देखिए, उच्छ रक्तपात, तनाओ के लिए निम्न लिकित में से कौन एक जोखिम कारक नहीं है, पूछा जा रहा है आप से, ठीक है, यानि कि उच्छ रक्तपात के लिए, यानि आपकी hypertension के लिए, आपको tension होती है, आपको चिंता होती है, और वो जब बहुत ज़्यादा बड़ जाए, hypertension तो आप क्या जाते है, आप stress के अंदर जाते है, ठीक है, तो निम्न लिकित में से कौन एक जोखिम कारक नहीं है, मोटापा आप जानते हैं, संबंदित है किस से आपे, stress से संबंदित है, ठीक है, आपका ethereal sclerosis चली आपको नहीं मालूम, तनाव से उदभासन, यहाँ पे देखिए, यह भी आपका तनाव से संबंदित है, मतलब यह भी कारक होगा आपके उच्छ रक्तपात के लिए, ठीक है, लेकिन यह यहाँ पे देखिए, आपने एक चीज़ देख रहा है, बहुल sclerosis, याने कि आपका multiple sclerosis, आपने unit 4 देखिए, कैसे जोड़ी उन्होंने यहाँ से, unit 4 आपकी जोड़ी कहां से, आपके stress and health वाले factor से, ठीक है, तो उन्होंने तुरा से गुमा दिया, लेकिन आपने वीडियो प्रक्तपात की बाद आपने कभी भी सुनी गया वहाँ पे, नहीं सुनी तो आपको किस के साथ जाना चाहिए था, आपको इसी के साथ जाना चाहिए था, बहुल sclerosis के साथ, option number 3 आप आराम से यहाँ पे देखिए, जिसकी बैचे की mark sheet है, उन्होंने mark किया है, और यह answer सही भी हुआ है, ठीक है, तो सिधा-सिधा आपको यह मालूम है, यह मालूम है, ठीक है, यह नहीं मालूम चलिए मान के चलते हैं, ठीक है, आपको यह तो मालूम था, कि आपने multiple sclerosis पड़ा है, बहुल sclerosis के बारे पड़ा है, कि आपकी जो mylene sheet है, वो damage हो जाती है, वो सारी ची चलिए, अब चलते हैं, अगला सवाल, यह देखिए, अगला सवाल, सेम सवाल आपको 2021 में पूछा गया था, 2021 में भी पूछा गया था, और आपको repeat कर दिया गया है, वो सवाल, सवाल repeat नहीं हो, असको option, primary prevention, प्रात्मिक निवारण, दृतियक निवारण, तृतियक निवार and treat an illness or injury early with an aim of stopping or reversing comes under, किसी बीमारी या चोट की पहचान और उपचार के लिए समस्या को रोकने या उत्क्रमित करने के उद्देश के समय पर की जाने वाली कारवाही निमनकी अंतरगत आएगी, क्या होगा यह, यह सिंपल सा आपको क्या होता है, secondary prevention होता है, यानि कि दृति और 3 या 4 कुछ भी मार्क किया है, तो यह गलत बात है, इसका आप ज्यान रखेंगे आगे से, कि जो चीज़ बताई जा रही है, वह पूछी भी जा रही है, तो उसी को ही आपको मार्क करना है, ठीके, अब चलते हैं अगले सवाल के उपर, यह भी देखिए, डिरेक्ली प्रामानिक, आनंद और कल्यान का एक सिद्धान्त, दियाज भे 5 स्तत्व है, 1000 बार आपको गा के बताया है, ठीके, यह मोडल की बात होती है, निमलिकित सेलिंग मेन के सिद्धान्त में नहीं आता है, ठीके, कौन-कौन सा नहीं आता, positive emotion, meaning that defines authentic happiness, resilience या फिर accomplishment, ठीके, यहाप आपका सकारात्त भावना, फिर आपका समुथान शक्ति, resilience बूच रहे हैं आपे, उपलब्धी और आपका प्रामानिक आनंद को परिवाशित करने वाला अर्थ, आराम से आपको दिखाया था, PERMA, पर्मा मोडल की बात करते हैं, मास्टर बोल रहे हैं, मार्टिन से लिगमे अगर आपने इसको गलत मार्क किया है, तो अच्छे से रिविजन करिए, और जो बुला जा रहा है केवल उतना ही करिए अच्छे से, समुथान शक्ति, resilience की यहां पर बात हो रही है, ठीके, तो लगमा कभी तक हमने देख लिए है, 20 सवाल आपके, सिधे-सिधे आपके इन अगर आपने इन में से कुछ भी गलत किया है, इसका मतलब यह है कि आपको अच्छे से रिवाइज करना है चीजों को, ठीके, परमा का सिंबल बताया है, वो पूछा गया, ठीके, तो आर इसका आपको मतलब आराम से पढ़ना था, थोड़ा सा आपको मतलब आराम से पढ़ What is true about norm in psychological test? आपको पढ़ा था परिक्शन के बारे में आपने, परिक्शन कितने प्रकार के होते हैं, क्या-क्या होते हैं, उसमें एक है आपको norm के बारे में पूछा जा रहा है, ठीके, नौर्म क्या होते हैं, यह आपके जो मानक होते हैं, उनकी बात यहां पे हो रही है, ठ ठीक है चलिए आपको at least जो option है उसको आराम से पढ़ना तो होगा paper के अंदर ठीक है norm helps as comparative device percentage is a type of norm used by some psychometricians t-score is a type of standard score norm raw score is converted to derived score for norm interpretation चलिए क्या बोल रहे हैं आपे manovagyanic परीक्षण में मांदंड के संधर्व में ये आपका norm है और किसी भी MAX परीक्षण में क्या set करते हैं हम norm set करते हैं manodan send करते हैं ठीक है अगर इसी का IQ इतना है तो वहाँ क्या करते है है कौन सा सही है क्या पुछ रहे है कौन सा सही है मतलब इन ओप्षण में से कौन-कौन से सही है वो आपको यहां पे बताना है, मानदंड जो है तुलनात्मक युक्ति के रूप में सायता करता है, कुछ साइकोमेट्रीशन द्वारा प्रयुक्त किये जाने वाला मानदंड का एक प्रतिशत है, टी स्कोर मानदंड का एक प्रकार है, मानदंड अर्थ प्रतिपादित के लिए और परिश्कृत स्कोर जिद्पन स्कोर में रूपांतरित होता है, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए इन में से सबसे easy कौन सा है आपके लिए उसको समझना option number A देखिए मांदंड जो है तुलनात्मक युक्ति के रूप में सायता करता है नौर्म के अधार पर ही क्या करते हैं उस sample नहीं उस norm उस प्रतिदर्श उस मानक के अधार पर ही क्या करते हैं उसको आपको समझते हैं चीजों को ठीक है कि यह क्या बता रहा है ठीक है न कि आपके society के भी कुछ norms होते हैं जिसको follow करने चाहिए मानक किसे बड़ों के पाउं चुना है न छोटों से अच्छे से बात करना एंड मारपीट नहीं करना स्कूल में, शाला में नहीं भार यह सब क्या होते हैं समाजिक नॉर्म होते हैं प्रतिदर्श होते हैं ठीक है तो क्या कर सकते है है को हम मांदंड तुलनात्मक युक्ति के रूप में सायता करता है यह बात यहां पर बिल्कुल सही होती है ठीक है यह सही गया तो आपका देखिए वन टू त्री फोर मेंसे चारव मेंसे कुछ भी सही हो सकता है चलिए और आगे देखते हैं यह देखिए आपने टी स्कोर सुना है आपने जेट स्कोर सुना है और आपने स्टेन स्कोर सुना था यह सब क्या है जेट स्कोर यह सब क्या है एक प्रकार के मानक है तो टी स्कोर मानक स्कोर मांदंड का एक प्रकार है क्यो नहीं है बिल्कुल सही बात है बचास वहां पे क्या होता है आपका मीन ह होता है 10 वहाँ पर आपका स्टेंडर्ड डिवीशन होता है कराया हुआ है बताया हुआ है आपको इन में से कुछ भी नहीं होगा एऔर अगर आपको इतना मालूम पढ़ गया तो आप सही आंसर तक पहुच चुके थे यह आपका सही आंसर है क्या है मांदंड अर्थ प्रतिपादित के लिए इतना टाफ हो रहा है तो रहा सा इंग्लिश में देख लेना चाहिए आपको भी यहां पर देखिए क्या बोल रहा है यह चीजर नॉम की मताबिक है या नहीं है तो बिल्कुल सही बात है ये D C देखिए T score is a type of standard score norm बिल्कुल सही बात है T score तो होता ही है ठीक है standard score है ना 50 वहाँ पे आपको मिल रहा है 10 यहाँ पे मिल रहा है फिर norm helps as comparative device compare करने के लिए आप उसका इस्तमाल कर सकते हैं बिल्कुल सही बात है तो option number 3 जो है आप सही आंजर होता है आपको केवल क्या करना था अगर आपने केवल C को भी पकड़ लिया होता तो C की अधार पे आप C सही है ठीक है तो आप सही उत्तर तक पहुत सपते थे ठीक है अगर आपने paper 1 की भी तैयारी की होगी थोड़ी बहु को सिधा सिधा आपका थोड़ा सा आपको यहाँ पर ध्यार देना था अब देखिए अगला सवाल क्या पूछ रहे हैं Which of the following are the motivating factors in learning के लिए किसी भी अधिगम के लिए निमलेखित में से कौन अधिगम में अभी प्रेणात्मक कारक है यानि कोई चीज सीखनी है उसके लिए कौन सा इन में से अभी प्रेणात्मक कारक होगा यह पूछ रहे है यहाँ पे ठीक है तो बड़ा ही यह आसान सवाल थ निमलेखित में से कौन अधिगम में अभी प्रेणात्मक कारक है यानि लर्निंग के लिए कोई भी चीज आपको सीखनी है उसके लिए आपको कौन से motivating factors रहेंगे इन चारों में से ठीक है सबसे पहले दिया है बुद्धी ठीक है यह बुद्धी आपका motivating factor कैसे हो सकता है सब सवाल तो आपको यहीं solve हो जाना चाहिए यह तो होए नहीं सकता ठीक है फिर यहां देखिए कार की प्रक्रती ठीक है यहां देखिए परिणाम की जानकारी और पुनरबलन यह तो आपको मालूम है कि motivating factor किसी भी learning में पुनरबलन मिलकुल हो सकता है अगर आपको मालूम है प motivating factor पुनरबलन ठीक है तो डीट आपका आएगा confirm और डी को कहा दिख रहा है डी के वल को एक option में दिख रहा है और यह आपका सही हो जाता चलिए मांगर जलते हैं आप फुछ भी नहीं मालूम ता option में कुछ भी नहीं है यह भी नहीं नहीं मालूम यह भी नहीं मालूम लेकिन आपको lectures के महत्यम से आपने यह तो सीछा था कि reinforcement ज़रूरी हो जाता है तीक है और यह क्या है एक motivating factor है जो चूहा था जो रेट था वहाँ आप वहाँ पे पहुच जाते